मैं आज आपके लिए बहुत अच्छा एक स्नैक्स लेके आई हो जो आपको बच्चे लोग भी बहुत जार अच्छा पसंद आएगा तो चुरू करते हैं आज यहां पर मैंने जो जो इंग्रिडियंस लिखा है आप लोग चेक कर लीजिए और आते हैं में रेसिपी पे यहां पर मैंने एक मैगी का पैकेट लिया है और जितने सारव हेजिटेबल से काटा है इसमें ओनियन भी लिये है गार्लिक और हरी मिर्च भी मैंने लिया है एक मैगी का पैकेट से चार रूल बन जाएंगे अब देखी यहाँ पर मैंने मैगी को अच्छा से उबाला है एक पैन में, बहुत अच्छा से उबालना पड़ेगा इसको और उसके बाद इसका पानी को मैं अच्छी तरह से ड्रेन अप कर लूँगी अब पैन में मैंने थोड़ा सा रिफायन ओयल डाला है इसमें सारा भेजटेबल्स मैंने डाला है और थोड़े दर कर इसको फ्राइ करना है इसके बाद मैंने अच्छी तरह से हम लोग मिक्स करेंगे और नेक्स्ट इसमें हम लोग थोड़ा सा बीनिगर भी एड़ करेंगे ताकि कम्प्लिट फ्लेवर आए इसके बाद मैगी को इसमें हमने मिक्स कर दिया है बहुत अच्छा से इसको चलाना है ताकि पूरी तरह से मिक्स अप हो जाए देखिए अलमोस्त तयार हो गया है अब मैंने रोटी यहां पर मैदे का रोटी इस तरह से मैंने बेल के रखा है और इसको अच्छी तरह से हमको सेकना है और इसमें तेल से भी इसको फ्राय करना है अच्छा से इसको सेकना है ताकि कच्छा ना रहे इसके अंदर देखिए रोटी हमारा तयार हो गया है अब इसके अंदर जो मैंने फीलिंग के लिए तयार किया था मैगी को वो सारा इसके अंदर देना है जरुवत के अनुसार अब इसको अच्छा से रोल करना है और इसमें निम्बू का रस और आप प्लैक पेपर पाउडर भी एड़ कर सकते हैं इसको अच्छी तरह से रैप करना है इस तरह से हम लोग एक मैगी का पैकर से हम लोग चार रोल बना सकते हैं बहुत ही अच्छा स्नैक्स है इप अच्छे लोगों को बहुत ही पसंद आएंगे और थोड़ा डिफरेंट भी हैं तो हाजिर है आपके लिए मैगी फ्रैंकी रोल कैसा लगा यह रेसिपी जरूर बताएगा और लाइक कमेंट और शेयर करने मत भूलिएगा और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा तो आने वाले समय में सारे नोटिफिकेशन रेसिपी के आते रहेंगे